एक छोटे से गाँव की लड़की Pooja हर महीने कुछ दिन school नहीं जा पाती थी, क्योंकि उसके पास सही sanitory products नहीं थे और ना ही कभी किसी ने उसे इन्हें इस्तेमाल करने का सही तरीका बताया। उसकी माँ Sunita को कभी ये सुविधाएँ नहीं मिली थी, इसीलिए बेबसी से वो अपनी बेटी की तकलीफ देखती रहती थी। एक दिन Pooja के छिपाए कपड़े धोते हुए Sunita ने उसके कपड़ों में खून के धब्बे देखे। उसकी आँखों में आँसू आ गए। तब Sunita को एहसास हुआ कि कैसे उसकी छोटी सी बेटी infection और दर्द से गुजर रही होगी, वो भी किसी की मदद के बगैर। WHO के अनुसार इम्प्रॉपर menstrual hygiene से urinary tract infections और reproductive tract infections जैसी समस्याएँ हो सकती हैं, जो हर साल लाखों महिलाओं को प्रभावित करती हैं। Sunita ने फैसला किया कि वो इस चक्रव्यूह को तोड़कर रहेगी। उसने गाँव की सारी महिलाओं को इकट्ठा किया और एक health worker की मदद से उन सभी को sanitary products इस्तेमाल करने का सही तरीका सिखाया। Pooja को भी पहली बार समझाया गया कि कैसे स्वच्छ रहकर वो खुद को infection से बचा सकती है। अब Pooja रेगुलरली school जा सकती है और उसकी हेल्थ में सुधार हुआ है। Sunita और Pooja ने मिलकर अपने समुदाय में जागरूकता फैलाई। उनकी कहानी हमें सिखाती है कि शिक्षा और समर्पण से कैसे बड़ी से बड़ी मुश्किल भी आसान हो जाती है। तो चलिए हम भी इस परिवर्तन का हिस्सा बने।